सल्मान खान की जान पर खत्रा मंडरा रहा है। लॉरेस विश्णोई गैंग तो सल्मान की बीचे हाथ धोकर पड़ा है और रोज खुले आम धंकिया दे रहा है। वहीं सल्मान खान को लेकर के पुलिस को भी लगातार धंकी भरे फोन आ रहे हैं। अब करोडों की फिरौती मांगे जा रही है। सल्मान को एक बार फिर जान से मानने की धंकी मिली है और दो करोड की फिरौती मांगे गई है। आपको बता दें कि सल्मान खान के नाम पर धमकी भारा संदेश आया है मुंबई ट्राफिक पुलीस को जिसमें ये कहा गया है कि दो करोड रुपए दिये जाए नहीं तो सल्मान खान को मार दिया जाएगा इसके बाद मुंबई बुलिस तेजी से आक्शन मोड में आ गई है अग्यात शक्स ने वर्ली ट्राफिक पुलीस को ये मैसेज भेजा इसमें ये कहा गया कि सल्मान खान के जान को खत्रा है तो करोड रुपए की फिरौती मांगी गई है नहीं तो सल्मान खान को जान से मार देने की धंकी दी गई है अब पुलिस ने अग्यात शक्स के खिला मामला दर्च कर लिया है पुलिस अधिकारी ने बताया कि मैसेज करने वाले शक्स ने ये भी कहा है कि अगर पैसे नहीं मिले तो सल्मान को जान से मार देंगे फिलहार पुलिस तीजी से एक्शन मोड में आ गई है और इस शक्स की तलाश में जुट गई है इससे पहले आप कि एक धंकी देने वाले इंसान को नौइडा से गिरफतार किया गया था शक्स का नाम मुहमबत तयब और गुर्फान था और अब एक और धंकी मिली है मुंबई पुलिस को जिसके बाद पुलिस अब फास्ट एक्शन मोड में दिखाई दे रही है